Hello student, E A R in alkyne में हम तीन रिएक्शनें कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम fourth reaction addition of H two अर्थात hydration को करने जा रहे हैं। तो यहाँ पर भी हमने जब देखा था कि एल्कीन में तीन टाइप का hydration होता है, लेकिन एल्काइन में टू टाइप hydration होता है। पहला hydration जिसके लिए reagent H G S O four mercuric sulphate H two O और dilute H two S O four, जिसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं H G plus two H three O. देखिएगा इस रिएक्शन में ये हमने लिया है मैकेनिज्म, मैकेनिज्म से ध्यान रखें आप, H G S O four में यहाँ पर जो मरकरी है वो इलेक्ट्रोफाइल की तरह बिहेव करता है, H G plus two behave like a electrophile. Step first, step first में क्या होगा कि मरकरी है, मरकरी का साइज बड़ा है और साइज बड़ा होने की वजह से ये साइक्लिक रिंग इजीली बना लेता है। तो इस प्रकार से नॉन क्लासिकल कार्बोकैटायन मैकेनिज्म की तरह ये रिंग का फॉर्मेशन करेगा। तो देखो ये ट्रिपल बॉन्ड है, ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा तो इस पर पार्शली नेगेटिव, इस पर पार्शली पॉजिटिव, नेगेटिव एच जी को दे देगा, इसके पास दो पॉजिटिव है, एक इसको नेगेटिव मिल जाएगा तो भी इस पर एक रह जाएगा। तो यहाँ से इस पर एच जी पे पॉजिटिव है और ये आपका इंटरमीडिएट कैटाइन का फॉर्मेशन हो गया। लेकिन मरकरी का साइज बड़ा है इसलिए रिंग फॉर्मेशन ईजिली हो जाएगा, मोर इफेक्टिव है, तो इसलिए इसके साथ ये रिंग बनाकर इस तरह से साइक्लिक प्रोडक्ट में आ जाएगा। अब आती है बात step number two. Step number two के अंदर हम जो वाटर यूज कर रहे हैं, और हमने पिछले भी उसमें भी कहा था कि वाटर न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव करता है, तो यहाँ से वाटर जो है न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव करेगा, ये अपने लोन पेयर इस कार्बन को देगा तो ये रिंग ओपन हो जाएगी और इस तरह से आपका प्रोटोनेटेड पार्ट हो जाएगा। यहाँ पर वाटर न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव कर रहा है। अब ये जो एच है प्रोटोन वाला, ये एच यहाँ से ईजिली रिमूव हो जाएगा तो ये बॉन्ड शिफ्ट होकर ऑक्सीजन का पॉजिटिव चार्ज खत्म हो जाएगा और ये प्रोडक्ट बन जाएगा। अब आप देखिएगा हम dilute H two S O four को यूज करते हैं तो dilute H two S O four क्या करता है, H G plus mercury ion को रिप्लेस करने का काम करता है। तो dilute H two S O four में H G replace by H, H के द्वारा रिप्लेस हो जाएगी। इससे डबल बॉन्ड पर ओ एच बना, इसको हम इनोल प्रोडक्ट बोलते हैं और इनोल प्रोडक्ट की स्टेबिलिटी नहीं होती, इसलिए यहाँ पर टॉटोमेरिज्म होगा। टॉटोमेरिज्म के वाया हाइड्रोजन तो इस कार्बन पे चला जाएगा और बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो जाएगा और कार्बोनिल कंपाउंड का फॉर्मेशन होगा। तो इसका मतलब ये कार्बोनिल कंपाउंड के फॉर्मेशन का मेथड भी है। अब इसके कुछ की पॉइंट, की पॉइंट्स में ध्यान रखना। पहला की पॉइंट है सम हैवी मेटल्स कैटाइन्स, जो मैंने भी कहा था कि कुछ हैवी मेटल्स कैटाइन है जैसे H G plus, B A plus two, P B plus two, ये सब ई ए आर के साथ साथ में एन ए आर भी शो करते हैं। एल्काइन के साथ इनकी रिएक्शन एन ए आर भी होती है और इनकी रिएक्शन ई ए आर भी होती है। इसका कारण क्या है वो सुनो आप।
कि कैटाइन अट्रैक्ट पाई इलेक्ट्रॉन, ये सब कैटाइन है, ये सब कैटाइन आपके जो पाई इलेक्ट्रॉन उसको अपनी ओर अट्रैक्ट करते हैं। किसका पाई इलेक्ट्रॉन? एल्काइन का। अगर एल्काइन का पाई इलेक्ट्रॉन इनकी ओर अट्रैक्ट होगा तो वहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो जाएगी। अगर वहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो जाएगी तो आपको पता है वहाँ पर इलेक्ट्रोफाइल को अटैक करने में दिक्कत होगी, तो वहाँ पर ऐसी स्थिति पर न्यूक्लियोफाइल फर्स्ट अटैक करेगा। अगर न्यूक्लियोफाइल फर्स्ट अटैक करेगा तो उसे मैं न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन बोलेंगे। दोबारा समझ लीजिएगा कि यहाँ पर आपका जो मरकरी, बेरियम और लेड आयन है, ये आपके जो ट्रिपल बॉन्ड है या जो एल्काइन है उसके जो पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड है उस पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड पर अट्रैक्ट करते हैं और उस पर अट्रैक्ट करने से वहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो जाती है। इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो जाने के कारण वहाँ पर इलेक्ट्रोफाइल ईजिली अटैक नहीं कर पाता और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम होने की वजह से न्यूक्लियोफाइल पहले अटैक करता है, इसलिए इसको न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन भी हम जानते हैं। हाँ, आगे के पॉइंट में बात करें इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट में पता है साइक्लिक कैटाइन बन रहा है और जिस भी रिएक्शन में हमें पता है साइक्लिक कैटाइन का फॉर्मेशन होता है वहाँ रीअरेंजमेंट पॉसिबल नहीं होता। रिएक्टिविटी ऑफ hydration या इंटरमीडिएट वो कार्बन कैटाइन बन रहा है, इसलिए स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटाइन पे भी डिपेंड करेगा। हाँ, आगे बात करते हैं एडिशन। एडिशन रिंग की वजह से कौन सा होता है? एंटी, अर्थात दोनों अपोजिट साइड से अटैक करते हैं। और स्टीरियोकेमिस्ट्री में बात करें तो मार्कोनिकोव रूल लगेगा, M K W. Short and sweet यही है कि मार्कोनिकोव रूल लगाने से पहले हमें ध्यान रखना है कि हम वाटर में एच और ओ एच को ऐड कर रहे हैं, तो ओ एच जो आपका ऐड होगा वो तो ऐड होगा मोर सब्स्टिट्यूटेड कार्बन पर, और आपका जो एच होगा वो ऐड होगा लेस सब्स्टिट्यूटेड कार्बन पर, अर्थात बाहर वाले कार्बन पे तो लगेगा हाइड्रोजन और अंदर वाले मोर सब्स्टिट्यूटेड या मोर क्राउडिंग पे लगेगा ओ एच, जिसे इनोल बनेगा और इनोल से टोटोमेरिज्म के द्वारा कीटोन बन जाएगा। और इसको शॉर्ट वे में हम याद करना चाहें तो इसे याद कर सकते हैं कि जो सी डबल बॉन्ड ओ अर्थात जो कार्बोनिल समूह है वो हमेशा मोर क्राउडिंग कार्बन पर हम लगाएँगे, तो C O W group, put C O group at crowded carbon of triple bond. अब बात आती है आगे कि टर्मिनल एल्काइंस जो होता है उस टर्मिनल एल्काइन के केस में कीटोन को हम प्रिपेयर करते हैं एल्डिहाइड की बजाय एक एसिटिलीन को छोड़कर, इसलिए यहाँ पर मेजर प्रोडक्ट हमेशा क्या बनता है? कीटोन बनता है। अब हम इसमें एग्जाम्पल की बात करेंगे। पहला एग्जाम्पल मैंने लिया है इथाइन गैस या एसिटिलीन। एसिटिलीन इथाइन पर वाटर का एडिशन करेंगे तो एक पे एच एक पे ओ एच लग जाएगा। इनोल हो गया, अनस्टेबल होता है, टोटोमेरिज्म होगा, एच और एच में से एच यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, बॉन्ड यहाँ आ जाएगा, एल्डिहाइड बन जाएगा। एकमात्र ये ऐसी रिएक्शन है जहाँ पर एल्डिहाइड का फॉर्मेशन हो रहा है, बाकी मोस्टली अधिकतर सभी में कीटोन का फॉर्मेशन होता है। अब आ जाइएगा अनसिमेट्रिकल एल्काइन। अनसिमेट्रिकल एल्काइन लिया है, ये ट्रिपल बॉन्डेड है, इसके एक तरफ मिथाइल है एक तरफ हाइड्रोजन है, इसका मतलब अनसिमेट्रिकल है। अब इस पर वाटर का एडिशन कराएँगे तो अकॉर्डिंग टू मार्कोनिकोव यहाँ पर ओ एच लगेगा, यहाँ पर एच लगेगा, तो यहाँ ओ एच एच टोटोमेरिज्म करेगा तो यहाँ पर क्या होगा, ये ग्रुप यहाँ शिफ्ट हो जाएगा तो कीटोन का फॉर्मेशन हो जाएगा।
अब इसमें हम कुछ की पॉइंट्स की बात करेंगे, वो आपको ध्यान रखने हैं। पहला की पॉइंट, इंटरनल एल्काइन। अगर आपका ट्रिपल बॉन्ड रिंग के अंदर है, अर्थात वो टर्मिनल नहीं है, तो इसी स्थिति पर हमें mixture of two isomeric ketone, दो कीटोन मिलेंगे जो कि एक दूसरे के या तो पोजीशन आइसोमर होंगे या फिर मेटामर, अर्थात दोनों ही होंगे, क्योंकि हमें पता है कि जहाँ पर पी आई है वहाँ पर एम आई होती है, तो पी आई और एम आई का पार्ट है। अब एग्जाम्पल लिया मैंने C H three C H two C triple bond C C H three, unsymmetrical है, नॉन टर्मिनल भी है, और इसको हम है टू पेंटाइन। अब आप देखिएगा जब आप टू पेंटाइन पे रिएक्शन कराएंगे तो पॉजिटिव यहाँ भी लग सकता है, पॉजिटिव यहाँ भी लग सकता है, तो इसका मतलब एक बार ओ एच यहाँ भी लगेगा, एक बार ओ एच यहाँ भी लगेगा, तो इससे दो प्रोडक्ट बन गए। लेकिन अब उनमें से कौन सा मेजर होगा कौन सा माइनर होगा इसकी बात हम करते हैं। तो ज़रा देखिएगा, मैंने इसमें केवल एक मेजर वाला कैटायन बनाया। अगर मैं यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज लगाऊंगा, हालांकि बनने वाले दोनों ही कैटायन स्टेबल नहीं होते, तो हम इसका इंटरमीडिएट बनाते हैं। तो आप देखिएगा जब यहाँ पर कार दोनों में ही वैसे तो बनने वाला कैटायन विनाइल है इसलिए स्टेबल नहीं है, लेकिन फिर भी जब यहाँ पॉजिटिव लगाएंगे तो उसके साथ तीन अल्फा हाइड्रोजन और दो इधर से मिल जाएंगे। लेकिन अगर इस वाले कार्बन पे लगाएंगे तो यहाँ से दो और यहाँ से कोई अल्फा हाइड्रोजन नहीं मिलेगा। तो इसका मतलब इस पर जब पॉजिटिव चार्ज लगेगा तो नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन ज़्यादा होंगे, इसलिए ये कार्बोकैटायन ज़्यादा स्टेबल होगा, जो कि मैंने नीचे बना दिया। इसलिए यहाँ से बनने वाला प्रोडक्ट मेजर होगा और यहाँ से बनने वाला माइनर होगा, अर्थात यहाँ पर जो कीटोन बनेगा वो मेजर है। तो एक तो बनेगा टू पेंटेनोन, एक बनेगा थ्री पेंटेनोन। हमें पता है टू पेंटेनोन थ्री पेंटेनोन दोनों में पोजीशन चेंज है, इसलिए दोनों पोजिशनल आइसोमर भी है और दोनों साइड चेन में चेंज है, और चेन में चेंज होने की वजह से दोनों मेटामर्स भी है। तो याद रखना इससे ये बना है तो टू पेंटेनोन तो मेजर प्रोडक्ट होगा, थ्री पेंटेनोन यहाँ पर माइनर प्रोडक्ट होगा। दोनों एक दूसरे के पीआई भी होंगे, दोनों एक दूसरे के एमआई भी होंगे। इसको मेजर क्यों बोला, क्योंकि इस कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज स्टेबल है जिसके पास थ्री एल और फाइव एल हाइड्रोजन है। यहाँ पर जब पॉजिटिव चार्ज यहाँ लगेगा तो इसके पास फोर एल हाइड्रोजन है। अब इसके लिए मैंने एक नोट लिखा है, वो हमें ध्यान रखना है कि मिथाइल कीटोन अगर किसी में बन रहा है तो वो प्रीडोमिनेंट प्रोडक्ट होगा, अर्थात उस प्रोडक्ट की स्टेबिलिटी ज़्यादा होगी। और उस प्रोडक्ट की स्टेबिलिटी ज़्यादा होने का रीज़न है क्योंकि उसके पास more number of alpha hydrogen होंगे। तो जैसा देख लीजिएगा, ये कार्बोनिल कंपाउंड इसके पास three to five alpha hydrogen है, जबकि इसके पास two to four alpha hydrogen है। तो याद रखना मिथाइल अगर कीटोन कहीं बनने की पॉसिबिलिटी है तो वो हमेशा प्रीडोमिनेंट प्रोडक्ट होगा, क्योंकि उसमें नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन ज़्यादा है और नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन ज़्यादा होने की वजह से उसकी स्टेबिलिटी भी क्या रहेगी, ज़्यादा रहेगी। लेकिन इसके अलावा मैं एक और एग्जांपल लेता हूँ, जैसे मैं देखो जस्ट अभी उल्टा होगा, मैंने वही अनसिमेट्रिकल और इंटरनल लिया है। अब यहाँ भी देखो एक बार पॉजिटिव चार्ज इस पे लगेगा, एक बार इस पे लगेगा, तो मैंने दोनों ही आपके इंटरमीडिएट बना दिए, एक बार पॉजिटिव चार्ज यहाँ पर, एक बार यहाँ पर। अगर मैं पॉजिटिव चार्ज यहाँ पर लगाऊंगा तो उसको रिंग के द्वारा, रिंग के द्वारा रेजोनेंस मिलेगा, अर्थात carbocation stable by the ring resonance, तो stable positive charge by resonance more stable intermediate. जबकि यहाँ पर इस कार्बन पर अल्फा हाइड्रोजन तो है लेकिन रेजोनेंस नहीं है, इसलिए इसकी स्टेबिलिटी कम है, तो इससे बनने वाला प्रोडक्ट माइनर होगा, इससे बनने वाला प्रोडक्ट मेजर होगा। तो यहाँ पर ध्यान दें, ये प्रोडक्ट मेजर है और ये प्रोडक्ट आपका माइनर है।
अब हम बात करते हैं कि टर्मिनल एल्काइन, दूसरा केस इसका कि एल्काइन टर्मिनल है और या सिमेट्रिकल इंटरनल एल्काइन है, तो ऐसी स्थिति में केवल एक ही आपको सिंगल कीटोन मिलेगा, यहाँ पर दो टाइप के कीटोन मिलने की पॉसिबिलिटी नहीं है। याद रखना, एक तो टर्मिनल एल्काइन का केस हो और एक सिमेट्रिकल का केस हो। जैसे एग्जांपल, ये टर्मिनल एल्काइन का केस है तो यहाँ पर C double bond O ketone बन जाएगा। ये भी टर्मिनल एल्काइन का केस है, यहाँ सी डबल बॉन्ड ओ बन जाएगा। अब देखिएगा नेक्स्ट, ये टर्मिनल नहीं, ये सिमेट्रिकल का पार्ट है, इंटरनल और सिमेट्रिकल है, तो चाहे आप इस पे लगाओ चाहे इस पे लगाओ, तो ओ इस पे लगा दो, इस पे एच टू लगा दो, चाहो तो आप इस पे एच टू लगा दो चाहे इस पे ओ एच लगा दो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, प्रोडक्ट सेम रहेगा। नेक्स्ट, ये भी टर्मिनल है, हमें पता है टर्मिनल में भी कीटोन ही बनेगा, तो यहाँ भी वन कीटोन बनेगा, लेकिन ध्यान दो यहाँ मैंने डी टू ओ का प्रयोग किया है। अब हमें पता है डी टू ओ का प्रयोग किया तो यहाँ पर मैकेनिज्म क्या यूज होगा, तो थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है कि हम डी टू ओ को यूज कर रहे हैं तो डी टू ओ में मैकेनिज्म चेंज हो जाएगा कि जब हम वाटर का एडिशन करेंगे तो आपके ये कैटाइन बनेगा, इस कैटाइन पे ओ डी डी आएगा, ओ डी डी में से डी हट जाएगा तो ओ डी रह जाएगा, ओ डी का रिप्लेस होकर इस तरह से आपका प्रोडक्ट फॉर्मेशन होगा। नेक्स्ट इसका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जांपल देखें आप लोग, सी ट्रिपल बॉन्ड सी, इसकी एक तरफ रिंग लिया है, एक तरफ रिंग पर एन ओ टू ग्रुप लगाया है। अब हम इस पर वाटर का एडिशन करना चाहते हैं एच जी प्लस के साथ, तो देखो दो टाइप के कैटाइन बनेंगे, एक इस कार्बन पे कैटाइन, एक इस पर, तो एक इस पर और एक इस पर। अब आप देखो इस पर कार्बन पर जो कैटाइन बना है उसकी स्टेबिलिटी नहीं है, रीजन क्योंकि इस रिंग के साथ एन ओ टू ग्रुप लगा हुआ है और एन ओ टू का माइनस इफेक्ट होता है, और एन ओ टू का माइनस इफेक्ट होने की वजह से इस कार्बन पर जो पॉजिटिव चार्ज है वो स्टेबलाइज नहीं है, डीस्टेबलाइज है, तो स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन यहाँ डिक्रीज हो रही है। जबकि इस कार्बन पे जो पॉजिटिव चार्ज है उसको रिंग के साथ रेजोनेंस मिल रहा है और रिंग के साथ रेजोनेंस मिलने की वजह से इसको स्टेबिलिटी मिल रही है, इसको स्टेबिलिटी मिल रही है तो ये आपका जो इंटरमीडिएट है वो स्टेबल है। इसका मतलब यहाँ से मेजर प्रोडक्ट बनेगा और यहाँ से आपका माइनर प्रोडक्ट बनेगा। अब आता है इसमें फर्स्ट हम कर चुके हैं एच जी प्लस वाटर का एडिशन, अब दूसरा हम करेंगे एच बी ओ। इसको हम हाइड्रोबोरेशन भी कहते हैं या इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं addition of B H three in presence of T H F. अब आप पहले बात इसमें रिएजेंट, रिएजेंट में B H three T H F, वही आपको पहले जो हमने पढ़ा था हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन, वही रिएजेंट है H three B H three T H F H two O two O H, अर्थात बेसिक मीडियम में ऑक्सीडेशन। हाँ, हम इसका सेकंड जो आपका रिएजेंट है वो चेंज कर सकते हैं कि B H three T H F तो रह जाएगा, लेकिन हमने बेसिक ऑक्सीडेशन की जगह एसिडिक हाइड्रोलाइसिस भी हम करवा सकते हैं, अर्थात H plus H two O भी यूज कर सकते हैं। तो मेरा पहला प्रश्न यह है कि इस रिएक्शन में टी एच एफ को यूज करने का सेंस क्या है। तो हमने इनऑर्गेनिक में पढ़ा था कि बी एच थ्री बोरेन जो है वो मोनोमर फॉर्म में एग्जिस्ट नहीं करता क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, इसी वजह से डाइमर बना लेता है। तो इसको मोनोमर फॉर्म में स्टेबल बनाने के लिए हम टी एच एफ को सॉल्वेंट के रूप में यूज करते हैं। तो याद रखें in this reaction T H F is use as solvent why. तो उसका रीजन है कि B H three is not available as monomer, so solvent T H F is use for stability of B H three. अब आती है इसकी रिएक्शन।
ये मैंने एल्काइन लिया है, इस पर बी एच थ्री का एडिशन करवाया T H F H two O two और ओ एच के साथ। तो हमें पता है कि बी एच थ्री में बोरोन इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, इसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं होता, इसलिए ये इलेक्ट्रोफाइल की तरह बिहेव करेगा। तो यहाँ पर ये बोरोन इलेक्ट्रोफाइल की तरह बिहेव कर रहा है क्योंकि इसका इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होने की वजह से। जैसे ये पाई बॉन्ड शिफ्ट होगा, इस पर पार्शियली नेगेटिव आ जाएगा। बोरोन पर पॉजिटिव है तो ये नेगेटिव इसको अपना पॉजिटिव दे देगा, अगर इस पर पॉजिटिव है तो इन पर नेगेटिव है तो ये नेगेटिव इसको दे देंगे। तो यहाँ पर साइक्लिक ट्रांजिशन स्टेट बनेगा। और जब साइक्लिक ट्रांजिशन स्टेट को हम यहाँ से करेंगे तो ध्यान दे, ये बॉन्ड फॉर्मेशन है, ये भी बॉन्ड फॉर्मेशन है, ये बॉन्ड ब्रेक है, और यहाँ पर डैश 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 ये लगा देता हूँ, ये भी बॉन्ड ब्रेक है। जैसे बॉन्ड होगा आपके पास ये प्रोडक्ट बन जाएगा। यही रिएक्शन टू टाइम और रिपीट होगी और टू टाइम रिपीट होने से आपका प्रोडक्ट बनेगा ट्राई एल्किनल बोरेन। ध्यान दे, पहले ट्राई एल्किल बोरेन बनता था क्योंकि यहाँ सिंगल बॉन्ड था, आज डबल बॉन्ड है इसलिए ट्राई एल्किनल बोरेन बन जाएगा। अब ट्राई एल्किल बोरेन का हम एच टू ओ टू के साथ बेसिक मीडियम में ऑक्सीडेशन कराते हैं तो यहाँ पर क्या होगा, बी हट जाएगा, ओ एच आ जाएगा, इनोल फॉर्म हो गई, अनस्टेबल है, टोटोमेरिज्म होगा, टोटोमेरिज्म होगा तो यहाँ से ये पाई बॉन्ड, टोटोमेरिज्म होगा तो पाई बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो जाएगा और यहाँ का जो हाइड्रोजन है वो वहाँ चला जाएगा और इस तरह से आपके एल्डिहाइड का फॉर्मेशन हो जाएगा। अर्थात जस्ट अभी वाली रिएक्शन का अपोजिट, वहाँ पर मेजर प्रोडक्ट केटोन होता था, यहाँ पर मेजर प्रोडक्ट आपका एल्डिहाइड फॉर्मेशन होगा। तो की पॉइंट ध्यान दे, पहला एडिशन सिन है, रेजियो केमिस्ट्री वहाँ मार्कोनी लगेगा या एंटी मार्कोनी लगेगा, वहाँ एंटी था या सिन था। तीसरी बात, वहाँ हमने बोला था कि C double bond O group को मोर क्राउडेड पे लगाना है, जबकि यहाँ सी डबल बॉन्ड ओ को लेस क्राउडिंग कार्बन पे लगाना है। वहाँ प्रोडक्ट हमने लिखा था कीटोन बनता है, यहाँ प्रोडक्ट जनरली क्या बनेगा, एल्डिहाइड बनेगा। हम्म, अब हम इसके एग्जाम्पल्स की बात करते हैं। पहला एग्जाम्पल मैंने लिया है C H triple bond C H B H three T H F के साथ। तो वही पहला प्रोडक्ट ट्राइएल्किनल बोरेन बनेगा, हाइड्रोलाइसिस करा देंगे तो एल्डिहाइड बन जाएगा। प्रोपाइन पे कराएँगे तो वही एल्डिहाइड का फॉर्मेशन होगा। इसके साथ कराएँगे तो भी यहाँ पर तो ओ एच लगेगा, यहाँ पर एच लग जाएगा, टोटोमेरिज्म होगा, इस तरह से एल्डिहाइड का फॉर्मेशन हो जाएगा। अब इसके लिए भी हम कुछ की पॉइंट्स की बात करेंगे। पहला की पॉइंट क्या है वो देखिएगा और सुनिएगा। पहला केस है कि in case of terminal alkyne, आप देखिएगा तीनों एग्जाम्पल के अंदर टर्मिनल एल्काइन थी, तो in case of terminal alkyne में हमेशा एल्डिहाइड मेजर प्रोडक्ट होगा। और ऐसी स्थिति में oxygen add on triple bonded carbon, अर्थात ऑक्सीजन उस ट्रिपल बॉन्डेड कार्बन पर जुड़ेंगे जिसके ऊपर पहले से ही बहुत ज़्यादा हाइड्रोजन है, मोर हाइड्रोजन कंटेनिंग ग्रुप पर। अब एग्जाम्पल लिया मैंने एक और C H three C H two C triple bond C H, ये भी टर्मिनल है, इसका मतलब यहाँ भी आपका प्रोडक्ट तो एल्डिहाइड ही बनेगा।
अब आता है इसका point number B. Point B आता है, पहले टर्मिनल की बात थी, अब मान लीजिएगा नॉन टर्मिनल एल्काइन है या इंटरनल एल्काइन है। ऐसा एल्काइन जिसमें ट्रिपल बॉन्ड अंदर की तरफ है, जिसको हम नॉन टर्मिनल एल्काइन कहते हैं। तो अब ऐसी स्थिति में एल्डिहाइड फॉर्मेशन पॉसिबल नहीं है, क्योंकि एल्डिहाइड हमेशा रिंग के टर्मिनल पर होता है। तो ऐसी स्थिति पर अब कीटोन ही आपको प्रोडक्ट बनाना है। तो C H three C triple bond C H three ये सिमेट्रिकल है और नॉन टर्मिनल है। जब इस पर डाइबोरेन का कराएंगे तो चाहो आप ओ एच इस पर लगा दो, चाहे इस पर लगा दो। मैंने यहाँ पर ओ एच लगा गया, इस पर लगा दिया तो टोटोमेरिज्म से यहाँ पर कीटोन लग जाएगा, और अगर इस पर ओ एच लगाया तो टोटोमेरिज्म से यहाँ पर लग जाएगा। दोनों एक ही प्रोडक्ट है, अलग अलग नहीं है, बीच में वो लगा हुआ है। अब आता है इसमें कुछ, मैंने वो आपका एक कोई एल्काइन लिया, इस पर B A three T H F का रिएक्शन कराया, कोई ट्राई एल्किनल बोरोन बन गया। अब इस पर एच टू ओ टू मतलब बेसिक मीडियम में कराऊंगा तो हमें पता है इनोल बनेगा, इनोल टोटोमेरिज्म करके एल्डिहाइड बना लेगा। लेकिन अगर मैं इसका एसिडिक मीडियम में हाइड्रोलाइसिस कराऊंगा तो प्रोडक्ट आपका एल्किन बनेगा और वो एल्किन सिस होगा। हालांकि यहाँ पर एल्किन जी आई शो नहीं कर रही, लेकिन अगर कोई एल्किन जी आई शो करती है तो वहाँ पर जो एल्किन बनेगी वो सिस एल्किन बनेगी। इसके लिए मैं एक एग्जाम्पल लेके आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। मैंने नेक्स्ट एग्जाम्पल लिया है C H three C triple bond C H C H three. इसके ऊपर एक बार तो एच जी प्लस के साथ वाटर का एडिशन करवाया, एक बार बी ए थ्री के साथ करवाया और एक बार B A three T H F के साथ में बेसिक हाइड्रोलाइसिस और एक बार एसिडिक हाइड्रोलाइसिस करवाया। हमें पता है एच जी प्लस के साथ अगर रिएक्शन कराएंगे तो मेजर प्रोडक्ट कीटोन बनेगा, तो यहाँ डबल बॉन्ड ओ लग जाएगा, कीटोन आ गया। बी ए थ्री के साथ वैसे तो एल्डिहाइड बनता है लेकिन ये इंटरनल है तो यहाँ भी कीटोन ही बनेगा, तो यहाँ दोनों प्रोडक्ट सेम है, कोई डिफरेंस नहीं है। लेकिन जब हम इसका H plus H two acidic medium में हाइड्रोलाइसिस कराएंगे तो बनने वाला प्रोडक्ट एल्किन होगा और वो भी सिस। तो इसका मतलब हमें यहाँ पर सिस एल्किन का फॉर्मेशन करना है, तो ये ध्यान रखें हमें पॉइंट। हाँ, इसके दो एग्जाम्पल और मैं कराता हूँ। पहला एग्जाम्पल है कि ट्रिपल बॉन्ड के साथ H G plus H two के साथ dilute H two S O four, तो हमें पता है कि टर्मिनल है, लेकिन यहाँ प्रोडक्ट आपका कीटोन बनेगा, क्योंकि हमने यहाँ कहा था कि सी डबल बॉन्ड ओ को मोर क्राउडिंग कार्बन पर रखते हैं, तो यहाँ पर प्रोडक्ट आपका कीटोन बन जाएगा। लेकिन बी ए थ्री की प्रेजेंस में आपका जो है एंटी मार्कोनिकोव रूल लगता है, तो ओ एच को हम बाहर रखेंगे, तो ओ एच बाहर होगा तो एल्डिहाइड प्रोडक्ट बनेगा। तो याद रखना यहाँ मार्कोनिकोव रूल लगा है और यहाँ पर आपके एंटी मार्कोनिकोव रूल लगा है, तो याद रखें यहाँ एम के डब्ल्यू रूल लगा है, नीचे वाले में एंटी मार्कोनिकोव रूल लगा है। नेक्स्ट आता है एक और example C A three C triple H के साथ, एक बार एच जी के साथ करवाना है, एक बार बोरेन के साथ कराना है, या ए और बी बना है। मैंने पूछा what relationship between A and B, A और बी के बीच में क्या रिलेशनशिप है, तो हमें पता है यहाँ पर कीटोन बनेगा या एल्डिहाइड बनेगा, और कीटोन और एल्डिहाइड एक दूसरे के फंक्शनल आइसोमर्स होते हैं, तो इसका आंसर एफ आई हो जाएगा। इसी के साथ addition of H two complete होता है। अब हम नेक्स्ट वीडियो में एडिशन ऑफ एक्स और एच ऑक्स की बात करेंगे। इसी के साथ एल्काइन का एडिशन कंप्लीट होता है।